हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपना Pharmaceutical Organic Chemistry second B pharma 3rd semester. तो आज हम आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने aromatic amine की कुछ मेथड ऑफ प्रिपरेशन, फिर इसकी कुछ chemical reactions and physical properties कुछ देखेंगे। तो हम ऑलमोस्ट aromatic amine का सारा कुछ Cover कर चुके हैं, मोस्ट मतलब सारा Cover हो चुका है। बस ये लास्ट वीडियो है हमारी aromatic amine के ऊपर, और इसके बाद हम इसका मतलब और भी सारा कुछ हम Cover कर चुके हैं। तो आपको बी फार्मेसी 3rd semester के कोई भी नोट्स चाहिए हो या आपको वीडियोज लेक्चर चाहिए हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के बोल सकते हैं कोई सा भी टॉपिक। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम समझते हैं आज इसको इसको। तो इसमें हम पहले देखे थे मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो यहाँ हमने देखा था कि जो हमारा aromatic amine है वो हमारा क्या था, एक कोई भी एरोमेटिक रिंग है उसके ऊपर क्या है हमारा अमीन ग्रुप अटैच है। तो हमने यहाँ जनरल एग्जाम्पल में aniline दे रखा है, तो हम इसी के साथ रिएक्शनों को देखेंगे कैसे हम इसको बना सकते हैं और कैसे मतलब इसके द्वारा हम बनाएंगे चीज़ों को। तो हम यहाँ पे मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखेंगे, मतलब हम aromatic amine कैसे फॉर्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और ईजी तरीके से होने वाला है, तो फ्रेंड वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो हमारा पहला है by reduction of Nitrocompound. तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले Nitrocompound हमको लेना है। तो यहाँ पे मैंने ये लिख भी रखे, मैं इजी तरीके से आपको बताता हूँ क्या है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे एक नाइट्रोबेंजीन लेना, मतलब Nitrocompound. उसको क्या करेंगे हम एच टू गैस उसमें पास करेंगे, या हम बोल सकते हैं एच टू के साथ हम उसकी रिएक्शन कराएंगे इन द प्रेजेंस ऑफ कोई भी कैटलिस्ट। अब हमारी रिडक्शन रिएक्शन है तो हमको यहाँ पे एक कैटलिस्ट भी लेना पड़ेगा। और फ्रेंड्स आपको एक बात बहुत ही अच्छे से याद होगी कि जहां पे भी हमारा रिडक्शन होता है वहां हमारा एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, ये दो चीजें आपको याद रखनी है कि यहाँ पे रिडक्शन होगा रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, और यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा वहां पे क्या होगा एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीजन ऐड होगा और रिडक्शन हो रहा है तो हमारे यहाँ हाइड्रोजन ऐड होगा। दोनों उल्टे होते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो यहाँ पे होगा क्या, रिडक्शन है तो हमारा ये O2 जो है NO2 से हमारा रिमूव हो जाएगा और एडिशन ऑफ H2 तो हमारा यहाँ O2 की जगह H2 हमारा ऐड हो जाएगा। तो यही देखिए H2 हमारा इस N के पास ऐड हो गया, यहाँ पे NH2 बन गया और ये O2 हमारा रिमूव हो गया और H2 gas हमारी पास हो रही है, उसके साथ ये O2 मिलके हमारा क्या बनाएगा H2O, यानी कि H2O की फॉर्म में ये हमारा O2 बाहर निकल जाता है वाटर बन के। ठीक है फ्रेंड, बहुत ही सिंपल रिएक्शन है by reduction of Nitrocompound. दूसरी है फ्रेंड्स, आपको एक चीज याद रखनी है कि जो हमारी ये रिएक्शन होती है ये हमारी मेन होती है, मतलब बाकी ये जो हमारे लिखने वाला है ये फॉर्मेलिटी होती है जो हमको करनी जरूरी है, लेकिन इतना ज़्यादा याद करने की आपको जरूरत नहीं है। आप ये केवल ये याद रखेंगे फिर आप इसी से बना सकते हैं, जैसे कि बाई रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल। तो हम इसमें क्या करेंगे कि when aromatic nitriles undergoes reduction reaction with किसके साथ L I A L H four, इसके साथ जब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड से हम इसकी रिएक्शन कराते हैं तो ये हमारा क्या करता है aromatic amine को प्रोड्यूस कर देता है। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, देखते हैं क्या किया इसने। तो यहाँ पे ये हमारा है एरोमेटिक नाइट्राइल, नाइट्राइल ग्रुप ये साइनाइड जब यहाँ पे अटैच हो जाता है इसको हम नाइट्राइल बोल देते हैं। यहाँ पे तो हमारा एरोमेटिक नाइट्राइल है। अब जब A I A L H four L I ये हमारा है तो इसके हमको क्या चाहिए, यहाँ पे सी एच टू यहाँ पे एन एच टू, तो हमको क्या करना है aromatic amine बनाना है, तो हमें एन एच टू चाहिए, मतलब एन एच टू हमको ये ग्रुप चाहिए अमीन बनाने के लिए। तो यहाँ पे एक एन है तो यहाँ पे हम अगर दो हाइड्रोजन को ऐड कर देंगे तो हमारा एन एच टू हो जाएगा। सिंपल है ना फ्रेंड। तो हम इसके लिए करते क्या है कि यहाँ पे हम इजीली एच टू इसके साथ अटैच करेंगे।
तो एक दो एच टू, एक जब हमारा यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, ट्रिपल बॉन्ड है, एक बॉन्ड टूटेगा तो एक एच यहाँ अटैच होगा, फिर एक अटैच होगा, फिर एक और बॉन्ड टूटता है, यानी कि दो बॉन्ड टूट जाएंगे, एक एच और अटैच हो जाएगा, एक और अटैच हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पे फॉर्म हो जाता है, यहाँ पे सी के साथ दो एच होगा C H two, single bond रहेगा, दो बॉन्ड टूट चुके, एक हमारा यहाँ अटैच हो गया एन एच टू, तो हमारा यहाँ पे फॉर्म हो जाता है सी एच टू बॉन्ड, हमारा सिंगल बॉन्ड एन एच टू। और हम इसको यहाँ पे बोल देते हैं कि हमारा बेंजाइल अमीन फॉर्म हो गया, जहाँ हम बोलेंगे कि यहाँ aromatic amine एक फॉर्म हो गया। ये हमारा अमीन का एक डेरिवेटिव होता है और यहाँ पे एन एच टू अलग जुड़ा है, मतलब डेरिवेशन की फॉर्म है, इसलिए हम इसको बोलते हैं बेंजाइल अमीन। सिंपल है फ्रेंड्स। अब हमारी तीसरी रिएक्शन है वाई अमोनोलिसिस ऑफ chlorobenzene. अब अमोनोलिसिस से हम क्या समझते हैं, अमोन मतलब हमको अमोनोलिसिस से मतलब अमोनिया को यहाँ अटैच करना है, फिर हम उसको क्या करेंगे, ब्रेक डाउन होगी, लिसिस मतलब टूटना। कैसे, तो यहाँ पे हम करते क्या है कि व्हेन chlorobenzene अंडरगोज अमोनोलिसिस, जब chlorobenzene अमोनोलिसिस होती है इसके अंदर, तो क्या होता है कि हम इसकी कॉपर क्लोराइड की प्रेजेंस में अमोनिया के साथ रिएक्शन करा देते हैं, क्योंकि अमोनोलिसिस करनी है तो हमारा यहाँ पे अमोनिया अटैच होगा। अब देखिए यहाँ पे एक्चुअल में हुआ क्या, जैसे ये समझिए हमारा chlorobenzene है, फिर हमारा ये यहीं पे है टू एन एच थ्री। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं N H three dot N H three, यही तो होता है टू एन एच थ्री का मतलब। अब क्या होगा, इसका एक एच यहाँ पे हमारा अटैच हो जाएगा एन एच फोर, और यहाँ पे बचा एन एच। जैसे ये देखिए ये एन एच टू और एन एच फोर, ये दो फॉर्म में ये ब्रेक डाउन होगा। उसके बाद हमको चाहिए अमोनिया, तो ये एन एच टू हमारा अटैच होगा इस जगह पे जाके, और ये सी एल इस एन एच फोर के साथ मिलके हमारा एन एच फोर सी एल की फॉर्म में बाहर निकल जाता है। सिंपल रिएक्शन है फ्रेंड्स, आप गौर से देखिए, पहले ये एन एच थ्री है, इसमें से क्या होगा एन एच टू और एन एच फोर, ये दो फॉर्म में ये टूट जाएगा। उसके बाद एन एच टू हमारा यहाँ पे अटैक करेगा, बेंजीन के साथ अटैच हो जाएगा, और इसका फिर सी एल रिमूव होगा, वो सी एल इस एन एच फोर सी एल के साथ मिलके और एन एच फोर सी एल की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, और हमारा यहाँ पे सिंपल फॉर्म हो जाएगा aniline, जो हमारा यहाँ पे अमोनिया है। यही सिंपल फॉर्म है, और इसमें हम यहाँ पे हीट प्रोवाइड करते हैं जिससे ये रिएक्शन होती है दो सौ दस डिग्री सेल्सियस। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमारी चौथी है Hoffman rearrangement रिएक्शन। ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल है नाम की तरह कि रीअरेंजमेंट मतलब हम यहाँ देखते हैं कि रीअरेंजमेंट किसी जो हमारे केमिकल स्पीसीज हैं उनका अरेंजमेंट फिर से होगा। कैसे होगा, हम इसको एग्जांपल यहाँ पे अभी हम देख लेते हैं कैसे। तो यहाँ पे हम लेते हैं एसीटामाइड। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे देखिए ये मैंने ले लिया acetamide C double bond O N H two, इस पूरे कंपाउंड का नाम होता है एसीटामाइड। अब क्या होगा कि हम इसकी रिएक्शन कराते हैं N A O B R के साथ। अब क्या होगा, रीअरेंजमेंट रिएक्शन है, इसलिए जो ये अमोनिया ग्रुप है ये हमारा अब क्या बनना है, aniline बनना है। तो aniline क्या होता है, बेंजीन के पूरे एन एच टू होता है, तो ये एन एच टू हमारा इस पोजीशन पे आगे अटैच होना चाहता है। तो क्या होता है, ये हमारा यहाँ अटैच हो जाता है और ये सी ओ हमारा क्या होता है, निकल जाता है। ये सी ओ क्या करता है, इस एन ए ओ और बी आर के जो ओ है इसको भी अपने साथ ले लेता है, और ये हमारा सी ओ, एक ये ओ, एक ये ओ, तो हमारा सी ओ टू की फॉर्म में बाहर निकल गया, यानी कि सी ओ टू गैस हमारी निकल गई बाहर। अब ये एन एच टू यहाँ पे अटैच हो गया तो हमारा क्या बन गया, aniline बन गया, और जो हमारा बचा एन ए बी आर वो हमारा यहाँ पे बाहर निकल गया। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है। यहाँ पे हमारा aniline इस तरह फॉर्म हुआ कि जो हमारा एसीटामाइड था उसकी रिएक्शन एन ए बी आर के साथ कराते तो एन एच टू हमारा यहाँ पे था पहले, इसके साथ अटैच है, लेकिन ये अपनी पोजीशन को चेंज करता है और बेंजीन रिंग की तरफ अपने आप को मतलब टुवर्ड शिफ्ट करेगा।
यहाँ शिफ्ट होने के बाद ये सी ओ और ये ओ मिलके यहाँ सी ओ टू गैस बाहर निकल जाएगी, ये एन एच टू यहाँ अटैच हो जाएगा। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है। अब हम इसकी कुछ physical properties देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो, समझ आ रही हो, तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जिससे उन्हें भी थोड़ी हेल्प मिले। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यहाँ पे आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी बी फार्मेसी की विद नोट्स, सारे आपको नोट्स भी मिलेंगे हैंड रिटन। Physical properties क्या कहती हैं कि ये हमारे जो नॉर्मली ये क्या होते हैं, कलरलेस लिक्विड होते हैं या फिर सॉलिड होते हैं, कलरलेस होते हैं। लेकिन लेकिन अगर ये लाइट की प्रेजेंस में रख जाएं तो क्या करते हैं, ये अंडरगोज ऑक्सीडेशन, मतलब आप समझिए एयर की प्रेजेंस में या बाहर ये ऑक्सीडेशन कर लेते हैं और इसका फिर कलर आपको ब्राउन कलर दिखाई देगा। मतलब अगर आप इनको बोतल किसी सील्ड पैक बोतल है उसके अंदर देखेंगे तो ये कलरलेस होंगे, लेकिन आप जिसका ये ढक्कन इसको खोलेंगे बाहर देखेंगे तो ये आपको ब्राउनिश कलर में दिखाई देंगे aromatic amines. ठीक है फ्रेंड, सिंपल है। उसके बाद क्या होता है, दे आर पोलर कंपाउंड्स होते हैं। पोलर कंपाउंड का मतलब क्या है कि ये हमारी हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकते हैं। पोलर कंपाउंड जैसे ये हमारा है कोई एन एच टू है हमारा, तो ये एच है, ये एच है, तो इनके बीच ये हमारा किसी और एन के साथ अटैच होगा और वो एन उसका हाइड्रोजन इसके साथ अटैच होगा, मतलब और दो बॉन्डों के बीच में ये हमारी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको समझ नहीं हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसकी मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। इसके बाद ये हमारे पोलर कंपाउंड होते हैं और they are highly toxic substance and some are carcinogen car care sorry carcinogens होते हैं। मतलब क्या है कि ये हमारे टॉक्सिक होते हैं, खतरनाक होते हैं, थोड़े डेंजरस होते हैं और ये हमारे कार्सिनोजेन्स भी होते हैं। मतलब ये समझिए जो कैंसर फॉर्म करने के लिए होते हैं वो वाले ये लिक्विड में आते हैं सबस्टांस। ठीक है, उसके बाद क्या है, they are not readily water soluble, ये पानी में सॉल्यूबल नहीं होते क्योंकि इसमें हमारे बल्कियर फिनाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है। जैसे ये हमारा क्या है, aniline है, तो अगर हम इस ग्रुप को गौर से देखें तो ये हमारा बेंजीन तो है, लेकिन ये अगर एज ए सब्सटीट्यूट अटैच होता है तो हम इसको फिनाइल ग्रुप बोलते हैं। तो ये फिनाइल ग्रुप के प्रेजेंस की वजह से ये बहुत ज़्यादा बल्कि होते हैं, मतलब थोड़े मोटे टाइप हो जाते हैं। अब हम सिंपल इसकी chemical रिएक्शन देख लेते हैं क्या है फ्रेंड। तो पहली क्या है, अब हम देखेंगे aromatic amine के द्वारा हम क्या क्या बना सकते हैं। अभी तक तो हम aromatic amine बना रहे थे, लेकिन हम aromatic amine की हेल्प से क्या क्या बना सकते हैं। तो पहला क्या है, फॉर्मेशन ऑफ amides, मतलब हम यहाँ पे अमाइड फॉर्म कर सकते हैं। इसमें क्या होगा कि सबसे पहले हम क्या लेते हैं, अपना aniline लेंगे। अब हमारा जो स्टार्टिंग प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, aniline होगा। इसमें हमारा लास्ट प्रोडक्ट aniline था, इसमें हमारा स्टार्टिंग प्रोडक्ट क्या होगा, aniline होगा। तो aniline की हम रिएक्शन करा देते हैं एसाइल क्लोराइड के साथ। हमने अब तक पढ़ा है कि जहाँ भी एसाइल या एसिटाइल मतलब आ जाए तो वहाँ पे सी डबल वन ओ और सी एल ये हमारा वर्ड आता है। तो यही हमारा है एसाइल क्लोराइड, यहाँ पे सी एल ये हमारा पूरा है। अब क्या होगा, जैसे यहाँ देखिए इसको हम एस फॉर्म में लिख लेते हैं, तो यहाँ से इसका जो एसाइल का ये वाला सी, यहाँ सी एल बॉन्ड अटैच टूटेगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन टूटेगा, तो ये दोनों हमारा एस सी एल की फॉर्म में बाहर निकल गए। और जो ये हमारा ये सी एल है और ये इस एन एक जो बॉन्ड बचा एच हट गया, तो यहाँ एक बॉन्ड बचा वो एक बॉन्ड और ये सी एल, ये आपस में क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं। और ये हमारा इस तरह दिखाई देगा, ये बेंजीन, उसके बाद ये एन के साथ ये हाइड्रोजन यहाँ अटैच है, फिर ये वाला सी एल सी यहाँ से डायरेक्ट अटैच हो गया, ये डबल बॉन्ड और ये हमारा बेंजीन। और ये इस ये वाला पे पूरा लिंक बॉन्ड जो हमारा बना है इसको हम बोलते हैं अमाइड लिंकेज। और यहाँ से ये एस सी एल है वो हमारा क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी रिएक्शन है, आपको बस ये याद रखना है कैसे रिएक्शन हुई आपको पता चल गया। और इसमें हमारा एमाइड लिंकेज भी फॉर्म होती है। ये हमारी सिंपल है फॉर्मेशन ऑफ amides. अब हम दूसरी देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ साल्ट, मतलब क्या है कि यहाँ पे हम साल्ट को कैसे फॉर्म कर सकते हैं इसकी हेल्प से, इस चीज़ को हम यहाँ पे देखेंगे। तो उसके लिए क्या हमारा वही स्टार्टिंग प्रोडक्ट हमारा क्या aniline है, तो हम यहाँ पे सिंपल aniline को ट्रीट करा देते हैं HCl के साथ, मतलब एक एसिड के साथ। और जैसे ही हम aniline के एसिड के साथ रिएक्ट कराते हैं ये हमारा क्या होता है बेंजीन अमीनियम क्लोराइड। यहाँ पे देखिए बेंजीन अमीनियम क्लोराइड, यानी कि ये एक साल्ट फॉर्म में है क्योंकि देखिए प्लस और माइनस। अब हुआ क्या यहाँ पे ये हम समझ लेते हैं, जैसे ये हमारा NH2 है, तो क्या हुआ जब इसके एसिड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो ये N हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये अपने अपनी तरफ इन दोनों को खींचेगा, तो क्या होगा H और Cl ये आपस में क्या होंगे ब्रेकडाउन। अब Cl हमारा S से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो इस पे हमारा नेगेटिव चार्ज आएगा, ये हमारा पॉजिटिव चार्ज आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या होगा कि N पे हमारा क्या है ये पॉजिटिव चार्ज अट्रैक्ट हो जाएगा जाके, और हमारा NH2 होता है यहाँ पे हमारा NH3 हो जाएगा, और यहाँ पे एक H एक्स्ट्रा हो गया है क्योंकि हमारा N के पास क्या होती है एक लोन पेयर होता है और तीन हमारे बॉन्ड होते हैं, लेकिन यहाँ पे एक बॉन्ड तो हमारा इस बेंजी, बेंजीन रिंग के साथ अटैच है, दो हाइड्रोजन थे एक और आ गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा एक एक्स्ट्रा, तो हमारा यहाँ क्या हो जाएगा प्लस चार्ज हो जाएगा, और ये Cl भी हमारा यहीं पे आके अटैच हो जाएगा, तो हमारा ये Cl नेगेटिव हो जाएगा, और इस पूरे कंपाउंड को हम बोलेंगे aromatic aminium chloride, benzene ammonium chloride या ये बोल सकते हैं। और ये हमारा क्या है एक साल्ट है। सिंपल फ्रेंड्स है। अब हम अपनी तीसरी रिएक्शन देते हैं एसिटाइलेशन, मतलब हम क्या कर सकते हैं कि इसकी एसिटाइलेशन भी करा सकते हैं। तो एसिटाइलेशन ऑफ aniline, इसमें क्या होगा कि वही हम अपना aniline ग्रुप लेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम एसिटिक एनहाइड्राइड लेते हैं, जो हमारा क्या है एक तरह से ईस्टर ग्रुप, ईस्टर ग्रुप है मतलब एनहाइड्राइड ग्रुप है। तो इसको जब हम यहाँ पे अटैच करेंगे, ये देखिए पूरा हमारा यहाँ पे है C S three C double one O O O, तो क्या करेगा यहाँ से हमारी ब्रेकडाउन होगी, या तो इस वाले ओ सी से होगी या फिर इस वाले ओ सी से होगी, हमने यहीं से देख ली, तो ये हमारे यहाँ से ब्रेकडाउन हुई। उसके बाद हमारा बचा C double bond O C S three, ये हमारा अलग बचा है, और यहाँ पे हमारा एक एन से अगर एन के साथ अटैच होना तो एक हाइड्रोजन रिमूव होगा, तो ये हाइड्रोजन और ये ये हमारा पूरा का पूरा अलग हो जाता है, और यहाँ से सी हमारा इस एन के साथ आके अटैच हो जाता है। जैसे हमारा उसमें हो रहा था जब हम मेथड ऑफ प्रिपरेशन में देख रहे थे, अपनी वो वाली रिएक्शन देख रहे थे, उसमें जैसे हुआ था वही हमारा यहाँ पे होगा। तो क्या होगा एन एच, ये हमारा सी यहाँ से डायरेक्ट आ गया C double one O C S three, और ये हमारा पूरा बन जाएगा कंपाउंड, इसको हम बोलेंगे एसीटा एनिलाइड। ये हमारा एसीटा एनिलाइड है क्योंकि ये हमारा एल जी ग्रुप में आ जाता है, एनहाइड्राइड ग्रुप है इसलिए। और हमारा एसिटिक एसिड जो हमारा बाहर निकल गया, जैसे C S three C double one O O, और यहाँ का हाइड्रोजन इस ओ के साथ अटैच हो गया क्योंकि यहाँ एक ओ के पास एक बैलेंस कम थी, तो हमारा ये बन गया एसिटिक एसिड। तो हमारे यहाँ दो कंपाउंड फॉर्म हो चुके हैं, और हमारे क्या देगा कि हमने इसमें ऐसे एसिटाइलेशन में हमने क्या किया, aniline को एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट करके एसिटा एनिलाइड बनाया। अब हम चौथी अपनी रिएक्शन देते हैं carbyl amine reaction. इसमें क्या हो रहा है कि हम सिंपल यहाँ पे aniline है उसकी रिएक्शन हम क्लोरोफॉर्म के साथ कराते हैं। तो क्या हुआ, हमने aniline की रिएक्शन क्लोरोफॉर्म के साथ कराई, तब हमारा कंपाउंड क्या होगा यहाँ पे carbyl amine. जैसे आप ये समझिए ये हमारा aniline है, ये हमारा क्लोरोफॉर्म है। अब क्या हुआ, यहाँ से ये H2 दोनों के दोनों हमारे हटेंगे और यहाँ से हमारा C L three. आप गौर से देखिए ये वाला जो सी है ना, ये हमारा इस एन के पास आ जाता है डायरेक्ट, तो ये एन और ये सी आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, एन ट्रिपल बॉन्ड सी, ये हमारा सिंपल बनता है। अब एन की एक इसके साथ अटैच है तो हमारे एन के पास चार हो गई, तो एन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और सी पे हमारा नेगेटिव चार्ज है, क्योंकि सी के पास चार वैलेंसी होती है, वन टू थ्री, थ्री है तो एक यहाँ पे कमी है। इसके बाद हमारा यहाँ से देखिए यहाँ एच टू है, यानी कि यहाँ पे लिखिए दो हाइड्रोजन और यहाँ पे हमारे एक हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन हो गए और यहाँ तीन सी एल, तो हमारा क्या निकल जाएगा थ्री एस सी एल, पूरा बन गया एस सी एल थ्री और यहाँ दो और हैं तो एस सी एल, तो थ्री एस सी एल की फॉर्म में हमारा पूरा एस सी एल बाहर निकल गया और हमारा ये फॉर्म हो गया, और इसको हम बोलते हैं कार्बिल अमीन या इसको हम आइसोसाइनाइड भी बोल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, सिंपल है। अब हमारी लास्ट रिएक्शन हम देख लेते हैं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन। इसमें क्या हो रहा है कि हम क्या करेंगे, aniline जो हमारा aromatic amine है उसके हम ऑक्सीडेशन करा देते हैं। तो हमने क्या पढ़ा था, जब हम उसमें देखा था कि उसमें जो रिडक्शन थी उसमें हमारे होते हैं रिडक्शन में ऑक्सीजन रिमूव होता है और हाइड्रोजन ऐड होता है, लेकिन ऑक्सीडेशन में उल्टा होता है। यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन रिमूव होगा और ऑक्सीजन ऐड हो जाएगा। तो सिंपल क्या है कि यहाँ पे वही है, ओ टू ने रिएक्ट करेगा, इसका जो एन एच टू है जो हमारी रिडक्शन हुई थी उसका उल्टा समझ लीजिए, यहाँ पे हमारे एन एच टू से हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा और ओ टू हमारा यहाँ ऐड हो जाएगा, हमारा यहाँ पे एन ओ टू यानी कि एक नाइट्रोबेंजीन हमारा फॉर्म हो जाएगा और हमारा ये हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा। सिंपल है फ्रेंड्स। तो आई होप यहाँ पे देखिए नाइट्रोबेंजीन, तो आई होप आप लोगों को ये पूरी वीडियो समझ आ गई होगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, और किसी के नोट्स या कुछ भी चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे लिख सकते हैं, या आपको बाकी सारा कुछ चैनल में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.